अगर आपके पास 4000 mAh power वाला मोबाइल है और आप सोच रहे हैं कि 10000 mAh का powerbank लेकर आप अपने मोबाइल को ढाई बार या 2.5 बार चार्ज कर पाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। इसी जानकारी आज आपको दूंगा और बताऊंगा इंडिया में मिलने वाले कुछ one of the best power bank जो कि 10000 mAh power के साथ आते हैं। आप देख रहे हैं BestWale, यहाँ मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को Subscribe जरूर कीजिए। जैसे कि हम बता रहे थे आपको, जो powerbank है आप उसको पूरी तरीके से यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि जो powerbank पे जो पावर होती है वो अलग तरीके से खर्च होती है। आप उसको इलेक्ट्रिसिटी के रूप में स्टोर करते हैं, फिर उसके बाद उसमें हीट में भी वो कन्वर्ट होती है, तो आप पूरे पावर को यूज़ नहीं कर सकते। अगर आपके पास 3000 mAh का मोबाइल है तो आप उसे 2.1 बार चार्ज कर पाएंगे, और अगर आपके पास 4000 mAh का मोबाइल है तो आप उसे 1.7 बार चार्ज कर पाएंगे। यानी कि अगर आप उसका 10000 mAh का सिर्फ 70% ही यूज़ कर पाएंगे। एक एस्टिमेट है, कम या ज़्यादा भी हो सकता है। अगर आप powerbank ख़रीद रहे हैं, आप एक best powerbank ख़रीद सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको जानना ज़रूरी है कि एक best powerbank क्या होता है। तो हम आपको बताएंगे और कुछ अच्छे powerbank बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये देख लीजिए कि powerbank को कैसे ख़रीदा जाता है। इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। देखिए, सबसे पहले आप powerbank ले रहे हैं तो आप एक ब्रांडेड powerbank लीजिए। आपने कई बार सुना होगा न्यूज़ में कि powerbank में आग लग गई या powerbank जल गया, तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक चीप powerbank होता है, उसमें बैटरी भी बेकार यूज़ होती है। इसलिए एक अच्छा और ब्रांडेड powerbank लीजिए, क्योंकि वो काफ़ी सारे प्रोटेक्शंस के साथ आता है। इसके बाद बात करते हैं लिथियम आयन और लिथियम पॉलीमर, दो टाइप की बैटरी आती हैं। तो आप ऐसा powerbank लीजिए जिसमें लिथियम पॉलीमर का इस्तेमाल किया गया हो। 10000 mAh का powerbank लें या 20000 mAh का, तो देखिए अगर आप दो बार से ज़्यादा बार चार्ज करना चाहते हैं अपने मोबाइल को एक दिन में, तो आप 20000 mAh का ले सकते हैं, क्योंकि 20000 mAh ज़्यादा पावर होती है, लेकिन ये भारी होता है। और अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हैं और आप सिंगल टाइम यूज़ या दो बार यूज़ करना चाहते हैं तो 10000 mAh आपके लिए काफ़ी है। 10000 में आप अपने मोबाइल को डेढ़ बार तक तो चार्ज कर ही पाएंगे, डेढ़ या दो बार तक। तो आप 10000 mAh का ले सकते हैं, ये सस्ता पड़ेगा और हल्का भी रहेगा। टाइप सी पोर्ट वाला powerbank लीजिए जिसमें टाइप सी पोर्ट अवेलेबल हो, क्योंकि सभी मोबाइल आजकल टाइप सी वाले आ रहे हैं। और बात करते हैं तो उसमें डुअल आउटपुट होना चाहिए, ऐसा powerbank जो एक साथ दो चीज़ों को चार्ज कर सके और फास्ट चार्जिंग जिसके अंदर हो और वैल्यू फॉर मनी हो, अच्छे दाम पर अच्छे दाम पर अच्छी चीज़ आपको मिले। बात करते हैं अब best powerbank की, तो जो मैं आपको इसके प्राइस बताऊंगा जो पावर बैंक्स के, वो कम या ज़्यादा हो सकते हैं, इसलिए सभी की लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ जाकर इनका लेटेस्ट प्राइस आप चेक कर सकते हैं। बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। नंबर वन पर हमारा best powerbank है एम आई कंपनी का 3i power bank. ये इससे पहले 2i power bank आए थे, अब ये 3i आया है जो कि इसका अपडेट वर्जन है। कंपनी का दावा है कि ये जो powerbank है या जो भी सामान है इसके इंडिया के अंदर तीन से ज़्यादा, शायद तीन या ज़्यादा इससे प्लांट है, तो वहाँ पर ये असेंबल या मेड करते हैं। तो एक कंपनी का दावा है कि ये power bank made in India है। आप देख सकते हैं, इसको कंसिडर कर सकते हैं। इसकी फीचर्स की बात करते हैं तो इसके अंदर आपको 10000 mAh का कैपेसिटी मिलती है। इसका वेट 251 ग्राम है। इसका डायमेंशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें आपको 18 वोट का चार्जिंग आउटपुट मिलता है।
और इसमें आप टू वे चार्जिंग कर सकते हैं जो कि फास्ट है। टू वे चार्जिंग यानी कि आप अगर इस powerbank से अप, अपने मोबाइल को चार्ज कर रहे हैं तो सेम टाइम पर आप इस powerbank को भी चार्ज कर सकते हैं किसी वॉल से कनेक्ट करके, सॉकेट से कनेक्ट करके, तो वो भी फास्ट चार्ज होगा। इसमें आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है और इसमें आपको डुअल आउटपुट भी मिलता है। वारंटी की बात करें तो इसमें आपको छः महीने की वारंटी मिलती है और इसका जो प्राइस है वो नौ सौ रुपये के आसपास का है। काफ़ी अच्छा powerbank है और हमारी तरफ से आप इस powerbank को ले सकते हैं क्योंकि इसमें वो सभी फीचर हैं जो हमने आपको बताए हैं किसी powerbank में होना चाहिए। सबसे ख़ास बात है इसका प्राइस बहुत अच्छा है और इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा powerbank है, आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। अब अगला powerbank देखते हैं, वो अगला powerbank है Redmi का powerbank. Redmi powerbank जो है ये भी Xiaomi company का है। देखिए MI और Redmi दोनों अलग हैं। MI जो है, MI और Redmi ये समझ लीजिए आपके सब ब्रांड हैं Xiaomi company के, इसलिए आप ये मत सोचिएगा कि MI का भी था अब अब Redmi का है, तो दोनों सब ब्रांड है Xiaomi company के। अब देखते हैं इसकी फीचर्स। इसमें भी आपको दस हज़ार एम एच का पावर मिलता है। वेट इसका जो है वो टू फोर सेवन ग्राम है। इसका डायमेंशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें आपको दस वॉट का फास्ट चार्ज मिलता है। देखिए MI में अठारह वोट का मिला था, इसमें आपको दस वॉट का मिलता है। ये इसकी खामी है। इसमें अगर हम बात करते हैं रिचार्ज टाइम की तो ये साढ़े सात घंटे में पूरी तरीके से रिचार्ज हो जाता है। और टाइप सी पोर्ट की बात करें तो इसमें आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है। आउटपुट इसमें डुअल आउटपुट आपको मिलेगा। और इसके वारंटी की बात करें तो छः महीने की इसमें वारंटी मिलती है। और इसका जो प्राइस है वो लगभग आपको आठ सौ रुपये के आसपास पड़ेगा। ठीक है, अगला जो हमारा powerbank है नंबर थ्री पर वो है Realme का powerbank 2। ये powerbank 1 आया था, अब powerbank 2 आया है। ये जो powerbank है ये भी दस हज़ार एम एच का है और इसका वेट आप देख सकते हैं टू फिफ्टी ग्राम का है। काफ़ी अच्छा वेट है इसका। इसका डायमेंशन आप देख सकते हैं। इसमें चार्जिंग आउटपुट आपको अठारह वाट का मिलता है जो कि फास्ट चार्ज है। और इसमें आपको टू वे चार्ज मिलता है जैसा कि आपको MI में मिला था। इसमें टाइप सी पोर्ट भी है, इसमें आउटपुट डुअल आउटपुट है, इसमें वारंटी की आपको बारह महीने की मिलती है और प्राइस इसका एक हज़ार रुपये के आसपास है। ये MI से थोड़ा महंगा है, सौ या दो सौ रुपये ज़्यादा पड़ेगा, लेकिन ये भी एक अच्छा powerbank है, आप इसको भी कंसीडर कर सकते हैं। नंबर फोर पर हमारा best powerbank है Pebble S plus power bank. ये जो powerbank है इसमें आपको साथ में केबल्स भी कनेक्टेड मिलती हैं। जी, इसमें आप तीन चीज़ों को, तीन तरह की केबल्स इसमें आपको मिलती हैं। देखिए आप इसमें दस हज़ार एम एच के पावर के साथ इसका वेट जो है वन नाइन्टी नाइन ग्राम है, जो काफ़ी हल्का है, काफ़ी अच्छा है। डायमेंशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसका जो चार्जिंग आउटपुट है वो बारह वॉट का फास्ट चार्ज आपको मिलता है। बारह वॉट का फास्ट चार्ज है, ध्यान ध्यान रखिए। उसमें अठारह वॉट का था MI में और Redmi, सॉरी MI में और Realme में, लेकिन इसमें आपको बारह वॉट का फास्ट चार्ज मिलता है। इसमें हम बात करते हैं लाइटनिंग केबल इसमें दी गई है। अगर आप आपके आईफोन वगैरह को चार्ज करना चाहते हैं तो इसमें वो केबल दी गई है लाइटनिंग वाली। और ये इसके ख़ास फीचर है कि इसमें तीन केबल कनेक्टेड रहती हैं, तो आप एक साथ कोई भी आपका डिवाइस है उसको अलग अलग तरीके से चार्ज कर सकते हैं। टाइप सी पोर्ट इसमें मिल जाएगा और आउटपुट इसमें आपको मिल जाएंगे। तीन केबल मिलती है, मैंने आपको बता ही दिया, और डुअल आउटपुट इसमें आपको मिल जाएगा। और बात करें वारंटी की तो इसमें आपको छः महीने की वारंटी मिलती है और इसका जो प्राइस है वो ग्यारह सौ रुपये के आसपास का आपको पड़ेगा। नंबर फाइव पर हमारा powerbank है आई बॉल का powerbank. देखिए आई बॉल का जो powerbank है वो made in India power bank है। क्या होता है कि कई बार लोग कहते हैं कि आप सिर्फ चाइना के powerbank बताते हैं, इंडिया के नहीं बताते, तो मुझे ज़्यादा इतना अच्छा नहीं लगता क्योंकि मैं बताऊं फिर ये चीज़ अच्छी ना हो। आप मानिए ज़रा कि अगर मैं ऐसी चीज़ आपको बताऊं जो मेड इन इंडिया हो लेकिन आप उसे घर लाएं और वो काम ना करे या बेकार क्वालिटी की बनी हो, तो मैं मेरा दिल कैसे ये गवारा करेगा कि मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊं। क्या है कि ये मेड इन इंडिया इसलिए मैंने आपको बता दिया है। तो ये एक अच्छी कंपनी है आई बॉल की, फिर भी आप इसके रिव्यू पढ़ लीजिएगा ख़रीदने से पहले, ठीक है। सभी के रिव्यू पढ़ लीजिएगा आप, जो मैंने आपको बताएं। मेरी नज़र में एम आई का फर्स्ट वाला सबसे बेस्ट है। अगर आप इनमें से कोई भी खरीदना चाहें खरीद सकते हैं। आई बॉल की बात करते हैं तो आई बॉल में जो आपको कलर वेरिएंट है काफ़ी अच्छे हैं, चार कलर ऑप्शन इसमें आपको मिलते हैं। फीचर की बात करें तो इसमें आपको दस हज़ार एम एच और दो सौ तिरसठ ग्राम का ये powerbank है और इसका डायमेंशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसकी बॉडी मेटल फिनिश के साथ आती है और इसका रिचार्ज टाइम आपको सात घंटे का पड़ेगा अगर आप इसको नॉर्मल चार्जर से चार्ज करेंगे, और अगर थोड़ा फास्ट चार्ज से करेंगे तो ये दो घंटे में भी चार्ज हो सकता है, कंपनी का दावा है। इसमें टाइप सी पोर्ट आपको मिलता है और आउटपुट डुअल मिल जाएगा और इसमें वारंटी एक साल की है और प्राइस जो है वो आपको सात सौ रुपये के आसपास का पड़ेगा। ये भी आप कंसिडर कर सकते हैं, आई बॉल अच्छी कंपनी है, इसको भी आप देख सकते हैं। तो आप कौन सा powerbank लेना चाहेंगे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। सभी powerbank की लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहाँ जाकर आप इनको रिव्यू को पढ़ सकते हैं, इनके लेटेस्ट प्राइस को चेक कर सकते हैं और बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए थैंक यू. ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। Thank you.